Climatology का एक महत्वपूर्ण टॉपिक adiabatic temperature change, रुद्धोष्म ताप परिवर्तन कवर करेंगे। तो इसे आसान शब्दों में यदि हम समझना चाहें, जैसे हम मान लेते हैं कि किसी समुद्र तल के ऊपर हवा का एक पार्सल है, एक वायु राशि है, वह एक निश्चित गति से ऊपर उठ रही है डायनामिक रीजन से, चाहे पृथ्वी के घूर्णन से या अन्य कोई थर्मल फैक्टर हैं, तो हवा क्या है, ऊपर की ओर उठ रही है, वायु राशि ऊपर उठ रही। ऊपर उठते समय जैसे जैसे ऊपर उठेगी, ऊपर क्या है, वायुमंडल का जो दबाव है वो कम होता है, तो वह हवा उसका आयतन क्या है, बढ़ जाता है। बढ़ी हुई हवा का आयतन यानी उसके जो फैलाव है वो ज़्यादा हो जाता है, वह फैल जाती है। तो फिर उसी हवा को कहीं ना कहीं नीचे भी उतरना होता है। नीचे उतरते समय वायुमंडल सघन होता है, तो उसके आयतन के अंदर कमी आ जाती है और वायु सिकुड़ जाती है। तो लेकिन यानी हवा क्या है, ऊपर नीचे हो रही है ऊर्ध्वाधर तरीके से, लेकिन उसके अंदर ऊष्मा का कोई हेरफेर बाहर से नहीं हो रहा है, फिर भी तापमान के अंदर परिवर्तन आ जाए तो उसे रुद्धोष्म ताप परिवर्तन कहते हैं। दूसरे शब्दों में कि जब कोई वस्तु न तो बाहरी माध्यम को ऊष्मा दे और न ही ऊष्मा ले, यानी बाहरी जो माध्यम है उससे कोई कांटेक्ट नहीं है, जैसे हवा का कोई पार्सल है मान लेते हैं, तो ना ही तो ये हीट बाहर दे रही है ना ही बाहर से अंदर ले रही, फिर भी अंदर का जो टेम्परेचर है वो चेंज हो जाए तो उसको रुद्धोष्म ताप परिवर्तन कहते हैं, adiabatic temperature change कहते हैं। और इसके अंदर एक चीज़ जो हम पहले सीख चुके हैं या कई बार हम जिक्र कर चुके हैं, सामान्य ह्रास दर होती है। जो सामान्य ह्रास दर के अंदर जब हम देखते हैं कि ऊपर जाने पर वायु का टेम्परेचर प्रत्येक हज़ार मीटर के बाद साढ़े छः डिग्री सेल्सियस कम हो जाता है, तो उसके अंदर क्या है, हवा ऊपर नीचे नहीं होती है, हवा वहीं रहती है। यानी नीचे जो हवा है और ऊपर जो हवा है तो ये हवा यहीं रहती है, ये यहीं, यानी ऊपर नीचे ऊर्ध्वाधर वितरण नहीं है। लेकिन रुद्धोष्म ताप परिवर्तन के अंदर हवा, यही हवा ऊपर उठती है फिर कहीं और नीचे उतरती है, और बाहर से कोई बाहरी माध्यम से ऊष्मा का कोई आदान प्रदान नहीं है, लेकिन टेम्परेचर चेंज हो रहा है, तो इसको रुद्धोष्म ताप परिवर्तन कहते हैं। और सामान्य ह्रास दर के अंदर पूरी हवा यहीं रहती है, अपने स्थान पर बनी रहती है। हम टेम्परेचर चेक करते हैं कि प्रत्येक हज़ार मीटर पर कितना चेंज हो रहा है। तो ये इन दोनों के बीच मुख्य अंतर हम कह सकते हैं, रुद्धोष्म ताप परिवर्तन और तापमान की सामान्य ह्रास दर के बीच। अब रुद्धोष्म ताप परिवर्तन दो तरीके हम यहाँ देख रहे हैं। एक तो ड्राई एडियाबैटिक चेंज यानी सूखी हवा किस तरह से तापमान परिवर्तित करती है। इसके अंदर जो शुष्क हवा है जब ऊपर की ओर उठती है तो उसके अंदर प्रत्येक हज़ार मीटर जब वह ऊपर उठती है तो 10 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर का चेंज सूखी हवा के अंदर आता है, तो उसे शुष्क रुद्धोष्म ताप परिवर्तन दर कहते हैं, यानी ड्राई एडियाबैटिक चेंज जो है हो रहा है। वहीं आर्द्र रुद्धोष्म ताप परिवर्तन, ह्यूमिड एडियाबैटिक चेंज, क्योंकि हम मान लेते हैं कि नॉर्थ पोल के ऊपर क्योंकि काफ़ी अधिक नमी है वहाँ पर, तो नॉर्थ पोल पर आर्द्र रुद्धोष्म ताप परिवर्तन देखने को मिलता है। यहाँ भी जो दर है टेम्परेचर चेंज होने की वो दो तरह से काम करती है। खासकर एक तो इसकी हम ह्यूमिडिटी चेक करते हैं, या हम कहते हैं कि संतृप्त वायु, जब तक हवा पूरी तरह से संतृप्त नहीं हो जाती, यानी 100% उसकी सापेक्षिक आर्द्रता रिलेटिव ह्यूमिडिटी 100% जब तक नहीं होती तब तक उसका जो ताप परिवर्तन है वो क्या होता है, ड्राई एडियाबैटिक के रूप में होता है। और 100% होने के बाद उसके अंदर क्या है, जो संघनन होने शुरू हो जाता है। संघनन होने पर उसके अंदर लेटेंट हीट मौजूद होती है, संघनन की गुप्त ऊष्मा, तो उससे जो टेम्परेचर चेंज होता है वह दर आर्द्र रुद्धोष्म ताप परिवर्तन होती है, यानी ह्यूमिड एडियाबैटिक चेंज होता है। और यह दर संघनन होने के बाद 6 डिग्री सेल्सियस पर थाउजेंड मीटर होती है, यानी सामान्य ह्रास दर से भी कम हो जाती है, क्योंकि हवा क्या है, बिल्कुल उसके अंदर 100% ह्यूमिडिटी आ चुकी है। तो ये रुद्धोष्म ताप परिवर्तन छोटा सा टॉपिक। धन्यवाद।